हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, अगर आप लोग समीक्षा अधिकारी के लिए पढ़ रहे हैं या फिर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस प्रीलिम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, सो आप इस वाली सीरीज़ को हमारी ज़रूर फॉलो करिए, जिसमें हम लोग कट टू कट यानी कि जो इम्पोर्टेंट है सिर्फ उतना भर करते हुए चलेंगे इंडियन हिस्ट्री में। Similarly polity, geography, environment, science, सारे सब्जेक्ट्स। सो यहाँ पर जो आप ये पीडीएफ देख रहे हो, इस पीडीएफ के माध्यम से बहुत जल्दी सारी चीज़ों को आप कवर अप कर सकते हैं। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। पहली बार चैनल पर आए हो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और इस वाले वीडियो के लिंक को शेयर जरूर करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस करना मत भूलिएगा। सो यहाँ पर जो हमारा पहला चैप्टर है जिसमें हम लोग बात करेंगे यूरोपीय कंपनियों के भारत आगमन के बारे में। modern Indian history से हम अपनी इस सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है वो एक क्रम पूछा जाता है कि किस क्रम में यूरोपियन कंपनीज इंडिया आई, ठीक है, उनका अराइवल कैसे कैसे हुआ, पहले कौन आया, उसके बाद कौन आया, उसके बाद कौन आया। सो, सबसे पहले जो आए वो थे आपके पुर्तगीज़, उसके बाद आए डच, फिर अंग्रेज, फिर डेन और उसके बाद फ्रांसीसी। तो ये क्रम है जिस क्रम में यूरोपीय कंपनियां जो थी वो भारत आई थी। सो, इस क्रम को आपको याद रखना है कि सबसे पहले पुर्तगीज़ जो थे उनकी जो कंपनी थी वो इंडिया I, उसके बाद डच, उसके बाद अंग्रेज, फिर डेन या फिर डेनिश, उसके बाद फ्रांसीसी। यानी कि सबसे पहले पुर्तगीज़ आए हैं, सबसे आखिरी में आए हैं फ्रांसीसी, और सबसे पहले जो पुर्तगीज़ आए थे ये गए भी सबसे आखिरी में ही थे हिंदुस्तान से। सो यूरोपीय शक्तियों में सर्वप्रथम पुर्तगाली व्यापारियों ने भारत में सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किए, यानी कि इंडिया में जो समुद्र के रास्ते पूरा व्यापार था उसके लिए जो सेंटर स्थापित करने का काम था वो सबसे पहले किसने करा, पुर्तगाली व्यापारियों ने। यूरोप वासियों को सर्वोत्तम शोरा और अफीम जो था ये कहाँ से मिलता था, बिहार से। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अंग्रेजी शासनकाल में बिहार जो था ये अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं जो यूरोपियन कंपनीज थी और उनका जो एस्टेब्लिशमेंट ईयर था। सबसे पहले बात करें पुर्तगीज कंपनी की, जिसका नाम क्या था, एस्तादो द इंडिया। 1498 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसके बाद डच ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करें तो इसका नाम था वेरिंग द ओस्ट इंडिशे कंपनी, ये इसका नाम था और इसको 1602 में इस्टेब्लिश किया गया। इसके बाद बात करें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की तो इसका नाम था the governor and company of merchants of trading of London trading into the East Indies, ये 1600 में इस्टेब्लिश करी गई थी। इसके बाद डेनिश, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी की या फिर डेन ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करें तो इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर था 1616, 1616।
वहीं बात करें सबसे आखिरी में फ्रांसीसी, तो वो है आपका कंपनी देश इंदेज ओरिएंटलेस, ये आपका 1664 में इस्टेब्लिश की गई थी। तो इस तरीके से आपको ये सीक्वेंस भी यहाँ पर याद रखना है। ये तो हो गया इनका एस्टेब्लिशमेंट ईयर। इससे पहले जो हमने अभी देखा था जिसमें हमने ये जाना था कि कौन सी कंपनी, कौन सी यूरोपियन कंपनी इंडिया में पहले आई। एस्टेब्लिशमेंट ईयर अलग चीज़ है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये एस्टेब्लिशमेंट हुआ है डच ईस्ट इंडिया कंपनी का 1602 में, जबकि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का 1600 में हुआ है। सो यहाँ पर ये कंफ्यूज नहीं होना, ये एस्टेब्लिशमेंट ईयर है, बट यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि हिंदुस्तान में पहले कौन सी कंपनी आई, कौन सी यूरोपियन कंपनी आई, ठीक है। सो जब कंपनी के इंडिया में आने के क्रम की बात करेंगे तब आपका पुर्तगीज, उसके बाद डच, उसके बाद अंग्रेज, उसके बाद डेन और उसके बाद फ्रांसीसी। जबकि एस्टेब्लिशमेंट ईयर के अकॉर्डिंग अगर हम देखें सीक्वेंस वाइज, तब आपका पुर्तगीज आएगा, उसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई क्योंकि 1600 में एस्टेब्लिश हुई है। इसके बाद आपका डच ईस्ट इंडिया कंपनी आएगी जो कि 1602 में एस्टेब्लिश हुई है। उसके बाद डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1616 में और सबसे आखिरी में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि सॉरी ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं, फ्रांसीसी की कंपनी थी उसका नाम क्या था, कंपनी देश इंदेश ओरिएंटलिस, जो कि आपका 1664 में इस्टेब्लिश हुई थी। अब सबसे पहले यहाँ पर जानना शुरू करते हैं पुर्तगीज़ के बारे में। सो पुर्तगीज़ ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में बात करें तो मध्यकाल में सबसे पहले भारत से व्यापार संबंध स्थापित करने वाले थे कौन? पुर्तगाली। और ये भारत में सबसे पहले 1498 यानी कि चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आए और सबसे बाद में यानी कि 1961 में ये हिंदुस्तान से गए हैं। अब यहाँ पर ये जो पॉइंट है इसको ज़रूर याद रखिएगा कि 1503 में कोचीन में इनकी पहली फैक्ट्री स्टेब्लिश हुई। सो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ चुका है और आगे भी आ सकता है कि पहली फैक्ट्री पुर्तगीज़ की कहाँ पर स्टेब्लिश हुई, कोचीन में, कौन से ईयर में, 1503 में। 1505 में कन्नूर में दूसरी फैक्ट्री स्टेब्लिश होती है। 1534 की बात करें तो यहाँ पर पुर्तगालियों ने बंगाल का जो शासक था गयासुद्दीन महमूद शाह, इससे सतगांव और चटगांव में अपनी फैक्ट्रियाँ स्टेब्लिश करने के लिए परमिशन प्राप्त कर ली। तो किसने परमिशन दी बंगाल में सतगांव और चटगांव में फैक्ट्रियाँ स्टेब्लिश करने के लिए पुर्तगीज़ को? तो वो थे आपके बंगाल के शासक गयासुद्दीन महमूद शाह। इनका नाम याद रखना है, कब दी? 1534 में। इसके बाद आगे बात करें, पुर्तगालियों द्वारा हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट का अड्डा बनाया गया, यानी कि हुगली बंदरगाह जो था उसको इन्होंने एक ऐसा सेंटर के रूप में स्टेब्लिश करा जिससे कि ये समुद्री लूटपाट कर पाएँ। वर्ष 1632 की बात करें तो मुगल शासक शाहजहां, इसने हुगली में पुर्तगाली बस्तियों को पूरी तरह से नष्ट कर दिया। ठीक है, चलो इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है आपकी वास्को डिगामा के बारे में, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। वास्को डिगामा 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को कालीकट बंदरगाह पर पहुँचा था। इसे भारत पहुँचने में अहमद इब्न मजीद, ये गुजराती था, इसने हेल्प की थी।
कालीकट के तत्कालीन शासक, इसका नाम क्या था? जैमोरिन, इसने इसका स्वागत किया था वास्को डिगामा का। और वास्को डिगामा ने काली मिर्च के व्यापार से तकरीबन 60 गुना अधिक मुनाफा कमाया था। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एस्तादो द अल्मीडा की। सो एस्तादो द अल्मीडा ये प्रथम पुर्तगाली वायसराय और गवर्नर था। इससे रिलेटेड एक पॉइंट अक्सर पूछा जाता है कि ब्लू वाटर पॉलिसी ये किससे रिलेटेड है, तो आपको याद रखना है फ्रांसिस्को द अल्मीडा, इसके द्वारा इस पॉलिसी को इस्टेब्लिश किया गया था ताकि हिंद महासागर में जो कमर्शियल फेवर हैं या फिर हम कहें व्यापारिक हित हैं, उसके परिप्रेक्ष्य में अपना प्रभुत्व जो है वो स्थापित किया जा सके। 1505 की बात करें तो अज्जीदीप और कन्नूर में दुर्गों का निर्माण इसी ने करवाया। कहाँ पर करवाया? अज्जीदीप में और कन्नानूर में। किसने करवाया? फ्रांसिस्को द अल्मीडा ने दुर्ग बनवाए वहाँ पर 1505 में। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है यहाँ पर, वो है आपका अल्फांसो द अल्बुकर्क. बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है हिंदुस्तान में पुर्तगाली शक्ति को इस्टेब्लिश करने का पूरी तरीके से यही मतलब इस, इसने अहम भूमिका निभाई है। सो इसे भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। 1503 ईस्वी में इसने जो है कोचीन में पहला दुर्ग बनाया, जो अभी हमने बात करी थी, कोचीन में पहला दुर्ग जो बनवाया गया 1503 में बनवाया गया। ठीक है, किसने बनवाया था? अल्फांसो द अल्बुकर्क ने। उस टाइम पर ये वाइसराय नहीं था, ठीक है। और ये भारत में पहला यूरोपीय दुर्ग भी था, यानी कि इससे पहले कोई और दुर्ग था ही नहीं। ऑब्वियसली बात है, जब सबसे पहले पुर्तगीज आए हैं, उसके बाद डच आए, फिर अंग्रेज, फिर डैन, फिर फ्रांसीसी, तो सबसे पहले 1503 में अगर इन्होंने दुर्ग बनवाया तो जब कोई आया ही नहीं तो बनवाएगा कौन, ठीक है। तो इस तरीके से ये तो था हिंदुस्तान में पहला यूरोपीय दुर्ग भी था। और उस टाइम पर ये जो अल्फांसो द अल्बुकर्क थे ये गवर्नर नहीं थे, ठीक है। 1509 की बात करें, 1509 में ये गवर्नर बने हैं। 1510 की बात करें तो 1510 में बीजापुर के जो शासक थे यूसुफ आदिल शाह, इससे इन्होंने गोवा छीनकर उस पर अधिकार प्राप्त किया, ठीक है। सो किससे इन्होंने गोवा छीना? यूसुफ आदिल शाह से। कब छीना? 1510 में। 1511 में बात करें तो मलक्का पर इन्होंने अधिकार प्राप्त किया है। इसके बाद अगला जो इंपॉर्टेंट ईयर है वो है आपका 1515, जब हरमूज या फिर फा, जो फारस की खाड़ी के मुहाने पर स्थित है उस पर अधिकार प्राप्त किया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर आता है आपका अल, नीनो डी कूना। अब नीनो डी कूना इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है जब सीक्वेंस वाइज पूछा जाता है फिर हम कहें कि वो जो गवर्नर थे पुर्तगीज़, जिनका इन्फ्लुएंस रहा, जिनकी वाकई मतलब कुछ उन्होंने काम किया था, तो उसी क्रम में ये नीनो डी कूना भी इंपॉर्टेंट है। 1529 में ये गवर्नर बने हैं और 1538 तक ये रहे हैं। इसके बाद दूसरे जो महत्वपूर्ण गवर्नर थे उनकी बात करें तो इसमें उन्नीस सौ इकसठ में जो गोवा का पुर्तगाली गवर्नर था, जिसका नाम क्या था, मैनुअल एंटोनियो वासलो द सिल्वा, ठीक है। तो ये जो था, ये गोवा, जिस समय गोवा को हिंदुस्तान में मिलाया गया 1961 में, उस टाइम पर जो गवर्नर था पुर्तगीज, उसका नाम था Manuel Antonio Vassalo da Silva. वहीं बात करें उन्नीस सौ सैंतालीस, यानी कि जब इंडिया को फ्रीडम मिली है, उस टाइम पर गोवा का जो गवर्नर था उसका नाम क्या था, जनरल जोसे फेरेरा बोसा, ठीक है। तो जोसे फेरेरा बोसा ये उस टाइम पर गवर्नर था जब हिंदुस्तान को फ्रीडम मिलती है उन्नीस सौ सैंतालीस में। सो ये सारे फैक्ट्स हो गए किसके बारे में, पुर्तगीज के बारे में। नेक्स्ट हम बात करते हैं अंग्रेजों की। कासिम बाजार की जो फैक्ट्री है उसके प्रमुख, जिसका नाम क्या था, जॉब चार्नॉक, इसने अंग्रेजों के व्यापार केंद्र के लिए हुगली के स्थान पर सूतानूती या फिर हम सुतनौती कहें, जो कि कलकत्ता का एक स्थान है, उसको चुना था, ठीक है। जॉब चार्नॉक को यह भी माना जाता है कि इसने कलकत्ता को बसाया था या फिर कलकत्ता को स्टेब्लिश किया था। सो जॉब चार्नॉक के बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट है कि पहली चीज़ तो ये कि कासिम बाज़ार की फैक्ट्री का ये प्रमुख था, मेन व्यक्ति था ये, और इसने अंग्रेजों के व्यापार केंद्र के रूप में हुगली को ना चुनते हुए सुतानुती या फिर सुतनौती, जो कलकत्ता का एक स्थान था, उसको चूज किया। पंद्रह सौ तिरानवे की बात करें तो लीवेंट कंपनी को स्थल मार्ग से भारत में व्यापार करने का अधिकार पत्र प्राप्त हुआ। तो ये पंद्रह सौ तिरानवे में हुआ, बट ये लैंड एरिया से ब्रिटिश जो थे वो इंडिया के साथ व्यापार कर सकते थे, ठीक है। पंद्रह सौ निन्यानवे की बात करें तो इंग्लैंड में एक मर्चेंट एडवेंचर्स नामक दल, इसने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी अथवा the company and India, sorry the company the governor and company of merchants of London trading into the East Indies, इसकी स्थापना की। सो, अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो कंपनी है the governor and company of merchants of London trading into the East Indies, कब एस्टेब्लिश हुई? 1599 में। इसके बाद आगे बात करें दिसंबर 1600 की, तो दिसंबर 1600 में ब्रिटेन की जो महारानी थी एलिजाबेथ फर्स्ट, इन्होंने पूर्व के साथ व्यापार करने के लिए 15 सालों का एक अधिकार पत्र जो था वो इस कंपनी को प्रोवाइड किया, यानी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को 15 सालों के लिए अधिकार पत्र प्राप्त हुआ कि ये इंडिया में आकर व्यापार कर सकते हैं। बात करें साल 1611 की, तो ये वो टाइम है जब जहांगीर हिंदुस्तान में मुगल शासक हुआ करता था और इस टाइम पर ईस्ट इंडिया कंपनी ने सबसे पहले एक अस्थायी कारखाना बनाया, कहाँ पर? मसूलीपट्टनम अथवा मछलीपट्टनम में। इसके बाद साल 1613 की बात करें तो सूरत में एक कारखाना स्थापित करा गया अंग्रेजों के द्वारा और ये अंग्रेजों का पहला स्थायी कारखाना था।
आगे बात करें साल 1661 की, तो इंग्लैंड के जो सम्राट थे जिनका नाम था चार्ल्स सेकेंड, इनकी शादी होती है पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन के साथ। और शादी में चार्ल्स को बम्बई जो था वो उपहार या फिर कहें तो दहेज के रूप में इन्हें प्राप्त हुआ था, जिसे 1668 में 10 पाउंड ईयरली, मतलब ये किराए पर दिया था किसको, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को इन्होंने दे दिया। इसके बाद अगला साल है 1688 का, ये भी ज़रूर याद रखना है। इस टाइम पर अंग्रेज गवर्नर एक थे, इनका नाम था जॉन चाइल्ड। इन्होंने बम्बई और पश्चिमी समुद्र तट के जो मुगल बंदरगाह थे इस पर डेरा डाल दिया और मक्का जाने वाले जो हज यात्री थे इनको बंदी बंदी बना लिया। और उसी के बाद जो था औरंगजेब इनसे बहुत ज़्यादा क्रोधित हो गया और उसने जो था उठाकर इनको भारत से निष्कासित करने का आदेश दे दिया। ठीक है, तो ये जॉन चाइल्ड थे जिन्होंने एक चाइल्डिश हरकत करी थी 1688 में। जो हज यात्री थे उनको इन्होंने बंदी बना लिया था, जिसके बाद औरंगजेब ने इसको हिंदुस्तान से बाहर निकालने का आदेश दे दिया था। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें प्रथम कार्नाटिक वॉर की, जो कि आपका 1746 में स्टार्ट हुआ और 48 तक चला। ये जो युद्ध था ये ऑस्ट्रिया का जो उत्तराधिकार का युद्ध था उसी का एक्सटेंशन मात्र था, यानी कि उसी का विस्तार मात्र था, जो कि सोलह सौ सॉरी सत्रह सौ चालीस ईस्वी में स्टार्ट हुआ था। सो जब हम बात करते हैं कर्नाटक फर्स्ट वॉर की कर्नाटक के, सो ये जो है कब स्टार्ट हुआ, क्यों स्टार्ट हुआ, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। 1746 से लेकर 48 तक ये चला और ये एक एक्सटेंशन था जो कि ऑस्ट्रिया में उत्तराधिकार का युद्ध चल रहा था, उसी का एक यहाँ पर एक्सटेंशन देखा गया ये। और गृह सरकारों की आज्ञा भी यहाँ पर नहीं ली थी, ना तो अंग्रेजों ने ना ही फ्रांसीसियों ने। मतलब यहाँ पर जो सैनिक इनके काम कर रहे थे उन्होंने अपने जो होम गवर्नमेंट थी उससे परमिशन भी नहीं ली युद्ध की, और बिना परमिशन के ही 1746 में इन्होंने युद्ध स्टार्ट कर दिया। अंग्रेज कैप्टन, इसका नाम क्या था, बर्नेट, इसके नेतृत्व में अंग्रेजी सेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाज़ों पर अधिकार कर लिया और यही जो था युद्ध का तात्कालिक कारण बना। मतलब अगर ये काम नहीं करते बर्नेट तब जो है ये युद्ध नहीं होता, ठीक है। और इस युद्ध के समय ही कर्नाटक का जो नवाब था अनवरुद्दीन, उसने महफूज खां के नेतृत्व में दस हजार की भारतीय सेना को फ्रांसीसियों पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। सो यहाँ पर अनवरुद्दीन का नाम आपको याद रखना है, ये कर्नाटक का नवाब था, अंग्रेजों की साइड से ये था और इसने फ्रांसीसियों पर आक्रमण करने के लिए दस हजार की सेना को भेजा था। वहीं कैप्टन पैराडाइज जो कि फ्रांसीसी कैप्टन था, इसके नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने अडियार नदी पर स्थित जो सेंट थोमे नामक एक जगह थी वहां पर नवाब की सेना को हरा दिया। सो यहाँ पर एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कि सेंट थोमे युद्ध जो था वो किस किस के बीच में हुआ, तो आपको याद रखना है फ्रांसीसी और जो अडियार की सेना थी या फिर हम कहें तो अनवरुद्दीन की जो सेना थी उसके बीच में।
इसके बाद अब ये जो पहला कर्नाटक का वॉर था ये ख़त्म कैसे हुआ? जैसे ही यूरोप में ऑस्ट्रिया के ऑस्ट्रिया के जो उत्तराधिकार का युद्ध था वो एंड होता है, उसी के साथ हिंदुस्तान में भी कर्नाटक वॉर एंड हो जाता है। इसके साथ ही अगर हम बात करें ऑस्ट्रिया का जो उत्तराधिकार का युद्ध था, कोई भी युद्ध जब खत्म होता है तो कुछ ना कुछ संधि समझौता होता है। सो यहाँ पर एक्सला शापेल की संधि हुई 1748 में, जिसके बाद ऑस्ट्रिया का जो पहला युद्ध था वो समाप्त हुआ। इस युद्ध की समाप्ति के साथ ही अंग्रेजों को मद्रास जो था वो भी फिर से प्राप्त हो गया। अभी तक मद्रास किसके पास था? फ्रांसीसियों के पास था, और फ्रांसीसियों से वापस ये फिर से एक बार अंग्रेजों के पास आ गया कर्नाटक के पहले युद्ध के बाद, जो कि 1746 से 48 के बीच में चला था। बाकी यहाँ पर बात करें हम थॉमस बेस्ट की, तो इसने पुर्तगालियों को स्वाली नामक स्थान पर हराया था। इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं और बात करते हैं डचों की। सो डच के बारे में क्या कुछ याद रखना है कि 1616 ईस्वी में सूरत में डचों ने अपनी पहली फैक्ट्री स्टेब्लिश की। कहाँ पर करी? सूरत में करी। डचों ने कब करी? 1616 में स्टेब्लिश करी। 1627 में इन्होंने बंगाल में अपनी पहली कंपनी पीपली में स्टेब्लिश करी। तो अगर पूछा जाए स्पेसिफिकली कि बंगाल में कहाँ पर स्टेब्लिश करी, तो पीपली में स्टेब्लिश करी। कौन से ईयर में? 1627 में। सोलह की बात करें तो सोलह में बंगाल में डचों का व्यापार सही ढंग से शुरू हुआ, जब इन्होंने चिंसुरा में अपनी कंपनी स्टेब्लिश की थी। चिंसुरा में के जो यहाँ पर ये डच होगा, ये के डच किले को गुस्तावस फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। This is very very important. So आपसे पूछा जा सकता है ये जो फोर्ट है गुस्तावस फोर्ट, ये किससे रिलेटेड है? डचों से रिलेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? चिंसुरा में। इसके बाद आगे यहाँ पर हम बात करते हैं, इसके बाद आगे यहाँ पर हम बात करते हैं फ्रांसीसियों की। तो सोलह सौ अड़सठ में इन्होंने अपनी फैक्ट्री जो थी उसको एस्टेब्लिश किया था, ठीक है। तो ये ईयर आपको याद रखना है सोलह सौ अड़सठ, कहाँ पर? सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री फ्रांसीसियों ने एस्टेब्लिश की। वहीं 1814 की बात करें तो 1814 में कोच्चि को ब्रिटिश उपनिवेश में शामिल किया गया। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करें सोलह में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और इसे नाम दिया गया कंपनी देश इंदेश ओरिएंटलेस। लुई चौदहवें, ये उनके एक मंत्री थे, इनका नाम था कॉलबर्ट, इन्होंने इसकी इसका एस्टेब्लिशमेंट किया था कंपनी देश इंदेश ओरिएंटलेस का। ये जो कंपनी है, इस कंपनी का निर्माण राज्य द्वारा हुआ, यानी कि सरकार ने ही इसको एस्टेब्लिश किया था और सरकार ही इसका सारा खर्चा देती थी। 1667 की बात करें तो फ्रांसिस कैरो के नेतृत्व में एक अभियान दल हिंदुस्तान के लिए भेजा गया, जिसने सोलह सौ अड़सठ में सूरत में अपने पहले व्यापारिक कारखाने की स्थापना की थी। ठीक है, सो किसके नेतृत्व में एक अभियान दल आया था? फ्रांसिस कैरो के। कब आया था? 1667 में, जस्ट एक साल पहले जब कंपनी देश इंदेश ओरिएंटलिस को स्टेब्लिश किया गया।
इसके बाद आगे हम बात करें तो मैकरा, इसने गोलकोंडा के सुल्तान से एक अधिकार पत्र प्राप्त किया और 1669 में मसूलीपट्टनम में दूसरी फ्रांसीसी कोठी स्थापित की। सो दूसरी फ्रांसीसी कोठी कहाँ पर स्टेब्लिश हुई? मसूलीपट्टनम में 1669 में। इसके बाद आगे यहाँ पर हम बात करते हैं डुप्ले की। बहुत इंपॉर्टेंट है डुप्ले क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। इसने पहली बार वो हथकंडे अपनाए जो भारत को जीतने के लिए अंग्रेजों के मार्गदर्शक बने, यानी कि जो सहायक संधि थी उसको शुरू करने वाला यही व्यक्ति था। इसने पहली बार यूरोपीय कंपनी को भारतीय राज दरबारों में भारतीय व्यय पर नियुक्त करवाया। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। ये एक छोटी सी लिस्ट है जो आपको पता होनी चाहिए, जिसमें यहाँ पर हम व्यक्तियों के बारे में बात करेंगे और उन्होंने कौन से देश की खोज की। सो वास्को डी गामा पुर्तगाली था, हिंदुस्तान की इसने खोज की। तस्मान, ठीक है, ये आपका हॉलैंड, तो यहाँ पर डिमेंसलैंड और न्यूजीलैंड इसकी खोज या फिर तस्मानिया की खोज का श्रेय किसको जाता है? तस्मान को जाता है, हॉलैंड का ये निवासी था। कोलंबस की बात करें, स्पेन का रहने वाला था और अमेरिका की इसने खोज की थी। कैप्टन कुक ये ब्रिटेन का था और इसने ऑस्ट्रेलिया की खोज की थी। सो दोस्तों यहीं पर आज के अपने इस वाले सेशन को एंड करते हैं। ये जो आप पीडीएफ देख रहे हो मात्र दो पन्ने का पीडीएफ है। आप मान के चलो कि कोई भी क्वेश्चन आए, ठीक है, यहाँ से छूटेगा नहीं एग्जामिनेशन में। बेहतरीन पीडीएफ है, अगर आप चाहते हो इस पीडीएफ को लेना तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें आपको फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का वन टाइम पेमेंट करना रहेगा और इसमें आपको ऐसे ही पीडीएफ प्रोवाइड किए जाएंगे, कट टू कट सारी चीज़ें उसके अंदर गिवन रहेंगी और इसमें एनसीईआरटी, स्पेक्ट्रम और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उन सब का समराइज्ड वर्जन रहेगा। ठीक है, सो इसी के साथ अब जो है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा, अगर आपको कोर्स चाहिए तो इसके लिए आप सिंपली 9027281376 इस नंबर पर मुझसे व्हाट्सएप या फिर टेलीग्राम के थ्रू संपर्क कर सकते हैं, या फिर 6395649901 इस नंबर पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।